अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ सोया कीमे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जो कि मैंने न्यूट्रेला सोया ग्रैनुल्स के साथ बनाया है। और सच मानिएगा ये रेसिपी बहुत अच्छी लगती है। जो लोग वेजिटेरियन हैं उनके लिए तो ये वैसी ही लगेगी, लेकिन जो लोग नॉनवेज खाते हैं उनको लगेगा नहीं कि वो वेज खा रहे हैं, उनको भी जो नॉनवेज का ही इसमें टेस्ट आएगा। तो ये वाला पैक मैंने ले लिया है, ये हंड्रेड परसेंट वेजिट वेजिटेरियन होता है। तो यहाँ पर हम दो कप मैंने जो ग्रैनुल्स है वो ले लिए हैं और इसमें हमें ना पानी ऐड करना है। तीन कप हम इसमें पानी ऐड करेंगे। इसे ना अच्छी तरह से हमें वॉश करना रहता है। इसमें एक अजीब सी स्मेल होती है, तो उसको निकालने के लिए हमें ना इसे अच्छी तरह से पानी से वॉश करना रहता है। पाँच से छः बार आप इसे वॉश करिएगा और इसी तरह से ना आप इसे पानी को रिमूव कर लेना इसमें से, इस तरह से, ये देखिए। और साथ ही में मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के अनियन लिए जिसे मैंने बारीक कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में। यहाँ पर मैंने दो टमाटर और तीन ग्रीन चिली ले ली है। इसे ना हमें पेस्ट बना लेना है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर फ्रोज़न मटर का इस्तेमाल किया है। ये फ्रेशो ब्रांड है जो कि मैं बिग बास्केट से ऑर्डर करती हूँ, ये बहुत ही अच्छा होता है। तो यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और दो सिनेमन स्टिक डालेंगे और दो इलायची डालेंगे और साथ ही में हम इसमें अनियन को ऐड कर देंगे और इसे सौटे कर लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। लेकिन हमें ना इसका कलर नहीं चेंज करना है, हमें ना इसका कलर जो है वो ब्राउन साइड में नहीं लेके जाना है। इस तरह से पिंक कलर हो जाए ना तो काफ़ी है ये। तो इसमें अभी हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक से दो मिनट हमें अदरक लहसुन डालने के बाद इसे भून लेना है। इसे इसी तरह से मिक्स करते जाइए। साथ ही में हम हल्दी powder, red chilli powder, coriander powder और सॉल्ट ऐड करेंगे। इसमें सॉल्ट जो है वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हो या वन टीस्पून भी ऐड कर सकते हो। ये इतनी रेसिपी के लिए परफेक्ट था। अभी हमें इसे इसमें जो है पानी नहीं ऐड करना है, हम इसे लो टू मीडियम जो फ्लेम है उसमें ही इसे पकाएंगे। तो देखिए ऑयल जो है वो सेपरेट होना स्टार्ट हो गया है। तो अभी हम इसमें हाफ कप मटर ऐड कर देंगे और इसे भी तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लेंगे। ये इस तरह से आप भूनते जाइए इसे। और अभी हम इसमें टमाटो प्यूरी ऐड करेंगे। टमाटो प्यूरी डालने के बाद ना हमें इसे अच्छी तरह से पकाना है।
तो ये इस तरह से हम मिक्स करते जाएंगे। जो इसमें पानी आपको दिख रहा है ना, उसे हमें ड्राई कर लेना है। तो हम इसे और तीन से चार मिनट इसी तरह से पकाते जाएंगे। इसे कुक कर लेंगे हम और इसका सारा पानी हम ड्राई कर देंगे। जब ऑयल इस तरह से सेपरेट हो जाए तो हम इसमें हमारे जो सोया के ग्रैनुल्स है वो ऐड कर देंगे, जो हमने सोक करके रखा था, लेकिन इसका पानी सारा निकाल दिया है। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे हम। ये देखिए, ये रेसिपी बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी बन जाती है, इसमें टाइम भी नहीं लगता है। तो ये देखिए, अभी हम इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने एक कप पानी ऐड किया है और इसे अभी हमें ढक के पकाना है। तो ढक के पकाएंगे हम दस मिनट के लिए। दस मिनट के बाद हम इसे निकाल देंगे। तो ये देखिए, हमारा जो कीमा है वो रेडी हो गया है, कितने अच्छी तरह से ड्राई हो गया है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए, अभी हम इसमें गरम मसाला ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून और इसे मिक्स कर देंगे। ये स्टेज पे आपको अगर इसे ड्राई रखना है, ग्रेवी में रखना है, तो वो आपकी चॉइस है। आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हो और ग्रेवी की तरह यूज़ कर सकते हो। मुझे ड्राई चाहिए था तो इसलिए मैंने ड्राई रखा है। साथ ही में इसमें मैंने थोड़ा सा बटर और फ्रेश कोरिएंडर ऐड कर दिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। तो ये हमारी रेसिपी जो है वो रेडी हो गई है। बटर भी इसमें डालना टोटली ऑप्शनल है, आपको डालना है तो आप डाल सकते हो, वरना स्किप कर सकते हो। तो इसे हम एक प्लेट में सर्व कर लेते हैं। तो ये हमारा जो वेज कीमा है वो रेडी हो गया है और यकीन मानिएगा ये बहुत ही अच्छा बना था। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो देखने के लिए thank you.